हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज की रेसिपी है tamater ki chatni. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट ज़रूर करें। तो यहाँ हमने tamater लिया है और tamater को अच्छे से धोकर पोंछ लिया है। तो इसका पहले ऊपर का हिस्सा निकाल देंगे, ये जो काला काला है इसे निकाल देंगे। और इसे निकाल के इसे अच्छे से काट लेंगे चार टुकड़ों में। तो इस तरह से चार टुकड़ों में काट लेना है। और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत सिंपल है। तो ये देखिए चार टुकड़ों में हमने काट लिया है। तो इस तरह से सारे tamater को काट लें। तो tamater को पहले ही धो लें, काटने के बाद इसे नहीं धोना है। इसके बाद सरसों का तेल डालेंगे थोड़ा सा, और जब सरसों का तेल गर्म हो जाएगी तब डाल देंगे जीरा और सौंफ। इसके बाद हम डाल देंगे इसमें तेज़पत्ता। तेज़पत्ता डालने के बाद इसे अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे तेल में। उसके बाद डाल देंगे सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, तो हरी मिर्ची ना डालें, क्योंकि ये tamater ki chatni बन रही है तो लाल मिर्च ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद हम ये सारा tamater को इसमें डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे। और ये पराठा के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है और ऐसे भी खाने में ये अच्छी लगती है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार, ज़्यादा भी नमक इसमें नहीं डालना है, और थोड़ा मिर्ची पाउडर डाल देंगे। इसके बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो नमक इसमें थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं, स्वाद अनुसार भी नहीं डालना है, बस थोड़ा सा नमक। इसके बाद हम डाल देंगे चीनी। तो जितना tamater है उस हिसाब से हमें इसमें थोड़ा सा चीनी डालना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इसे ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो हम इसे अब ढक देंगे और ढककर पकाएंगे। तो पंद्रह मिनट इसे पकने में लगेगी। तो ढक देंगे और कुल मिलाकर इसमें पंद्रह मिनट लगेगी और tamater अच्छे से पक जाएगी। तो बीच-बीच में हम इसे मिलाते रहेंगे tamater को। तो ये देखिए हम इसे फिर एक बार मिक्स कर लेंगे।
पंद्रह मिनट में tamater अच्छे से एकदम गल के अच्छी चटनी बन जाएगी। और आप इसे फ्रिज में तीन दिन रख सकते हैं, तीन दिन से ज़्यादा ना रखें। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करके फिर इसे ढक देंगे। तो फ्रिज में तीन दिन ही रखें, ज़्यादा दिन नहीं। दो से तीन दिन रख के आराम से पराठा के साथ खा सकते हैं या ऐसे भी। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, अब हम इसे ढक देंगे। और अब हमारी चटनी बिल्कुल तैयार है tamater की। ये देखिए, tamater एकदम गल चुकी है। तो अब हम इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, tamater पूरी की पूरी गल चुकी है और पंद्रह मिनट लगी है और tamater बहुत मज़ेदार बनकर तैयार है। तो आप भी इसे एक बार घर पर बनाएँ और हमें कमेंट में बताएँ कि आपकी कैसी बनी। और अगर आपको कोई रेसिपी नहीं आती है तो आप हमें ज़रूर कमेंट करें तो मैं वो रेसिपी ज़रूर बनाऊँगी। मेरा तो काम ही यही है। तो आप जो है ज़रूर शेयर करें कि आपको कौन सी सब्ज़ी नहीं आती है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आपको कोई भी रेसिपी नहीं आती है तो आप ज़रूर हमें कमेंट करें और मैं वो रेसिपी ज़रूर बनाऊँगी। तो ये देखिए, tamater की एकदम मज़ेदार चटनी बनकर तैयार है। अच्छी लगे तो शेयर करें और कमेंट करें, लाइक करें। तब तक के लिए बाय बाय।